दोस्तों ये है राजस्थान में चंबल के किनारे बसा भारत का बड़ा ही मशहूर कोटा शहर ये शहर कई वजह से विसुभर में प्रसिद्ध हो चुका है भारत का बच्चा बच्चा इस शहर के बारे में जानता है क्योंकि कोटा को भारत की education city जैसे स्वरनीम सब्दों से बुलाया जाता है कोटा भारत में अपने educational institute और coaching centers की वज़े से बहुत ज़्यादा famous है कोटा में engineering और medical के field में जाने वाले students काफी ज्यादा रहते हैं जो भारत के विभिन कोनों से आकर अपने सपनों को आजमाने आते हैं यहाँ पर बंसल classes, ellen institute जैसे ख्याती प्राप्त institute मवजूद हैं दोस्तों ये शहर जैपूर से 240 km दक्षिर में पड़ता है जहाँ पर लगभग 12 लाग की जनसंख्या पाई जाती है जो इसे राजस्तान का तीसरा most populated शहर बनाता है इस शहर का क्षेतरफल लगभग 121 वर किलोमेटर है जहाँ की धर्ती पर तकरीब दस लाग से ज्यादा लोग रहते हैं जो इसे भारत का चालीसवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर बनाता है देश भर से आये विद्यार्थियों और काम करने वाले मजदूरों की वज़े से यहाँ की डेमोग्राफी में काफी बदलाव आया है यहाँ की कुल अबादी को जनसंख्या के साथ बांटा जाए तो यहाँ करीब 4500 व्यक्ती प्रतिवर किलोमेटर का जनसंख्या घनत्व पाया जाता है शहर की अबादी में से 82 प्रतिशत लोग पढ़े लिखे हैं वही महिला पुरुष अनुपात की बात करें तो एक हजार पुरुषों पर 895 महिलाओं का लिखानपात पाया जाता है उटा शहर धार्मिक लिहाद से भी बड़ा ही डैवर्सिटी वाला शहर है यहाँ की अबादी में सबसे जादा 80 प्रतिशत लोग हिंदू समुधाय से आते हैं दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा अलप संक्यक समुधाय इसलाम में मानने वालों का है जिनका हिस्सा लगभग 16 प्रतिशत है इसके लावा सिख इसाई बोध धर्म के लोग भी बहुत ही कम मातरा में पाये जाते हैं यहाँ पर हमेशा से बसने वाले लोग हाडोती राजस्थानी को अपनी मातरी भासा मानते हैं इसके लावा हिंदी, मारवाडी और अंग्रेजी भासाई बोलने वाले लोग भी शहर में रहते हैं एकॉनमी यानि अर्थविवस्था की बात करें तो ये शहर काफी सारे क्षेत्रों में फैला हुआ है सबसे पहले तो बात करते हैं कोटा जिले के ग्रामीन इलागों की जहाँ पर ज़्यादा तर लोग खेती और पशुपालन का काम करते हैं यहाँ पर कपास, गेहूं, सरसों जैसी फसलेंश ज्यादा तर मातरा में उगाई जाती हैं कोटा में कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाले स्टोन्स की पॉलेशिंग की जाती है जो भारत भर में कोटा स्टोन के नाम से जाने जाते हैं इस शहर में ट्रेडिशनल साडी के डिजाइन दो तीन सदियों से बनाये जा रहे हैं जो विलुपती के कगार पर जा चुके थे लेकिन फैसन डिजाइनर्स और फिल्मों में काम करने वाली अभी नैत्रियों ने फिर से इसे जिन्दा कर दिखाया आज कोटा शहर की डोरिया साडी भारत में अपनी अलग पहचान रखती है इसके अलावा भी कोटा नौर्थ इंडिया के इंडस्टिरल हब्स में से एक है यहां सीमेंट, कैमिकल्स और कई सारे इंजिनिरिंग कमपनीज मौजूद हैं कोटा के 70 किलोमेटर के एक्षेतर में 5 बड़े पावर प्लांट मौजूद हैं जिन में से चार पावर प्लांट बायू इंधर पर चलने वाले हैं और पाँचमा पावर प्लांट नुकलियर अनर्जी पर आधारित है जो कोटा से 65 किलोमेटर दूर चितोड़गड के रावत भाटा में मौजूद है इसके इलाव के लिए फेमस है देश भर से आने वाले ये बच्चे कोटा में लोंग टर्म एजुकेशन टूरिजम को बढ़ावा देते हैं जो इस सहर को हर साल 488 मिलियन डॉलर का आर्थिक फायदा भी देता है इतने सारे बच्चों के शहर में आने से लोगों को भी रोजगार के अवस मौजूद है जो वेस्टन सेंटरल रेलवे जोन के अंडर आता है कोटा जिले में चार रेलवे स्टेशन मौजूद हैं इस शहर में भारत के दूरस्त हिस्सों तक जाने वाली लगभग 182 ट्रेंस इसे हाल्ट की तरह इस्तेमाल करती हैं कोटा के सबसे पास जैपूर इंट एरलाइन की सुधाएं दी जाती हैं यहां की अथोरिटीज यहां एक और ग्रीन फील्ड एरपोर्ट बनाने के लिए प्लान बना रही है इस शहर से नेशनल हाइवे नंबर 27 और 52 भी गुजरते हैं जिनमें एनेशनल हाइवे पंजाब को करनाटक से जोड़ता है इसका करनाटक के अंकोला में जाकर खत्म होता है इसके लावा यहां से तीन एक्सप्रेसवे भी गुजरने वाले हैं जिनमें कोटा हैदराबाद एक्सप्रेसवे चंबल एक्सप्रेसवे और दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे होने वाले हैं दोस्तों कैसा लगा आज का वीडि से तुने विए एक्पलोर यर्स